नमस्कार, कैसे हैं आप? नीतीश कुमार प्रधानमंत्री बनने का सपना देख रहे थे, या फिर शातिर नीतीश को सब पता था कि यह दूर की कौड़ी है। विपक्ष को मोदी से डरा करके वो विपक्ष की अगुवाई कर सकते हैं। शातिर नीतीश को सब पता है कि 42 विधायक के साथ इस देश का कोई भी विपक्ष उन्हें अपना नेता नहीं मानेगा। शातिर नीतीश मोदी के साथ लंबा समय बिता चुके हैं, उन्हें पता है कि मोदी को पस्त करने की हैसियत किसी में नहीं है। तो मोदी का खौफ दिखा करके नीतीश एक बड़ा खेला कर रहे थे, संयोजक बन रहे थे। और ये कि 2024 के चुनाव तक वो बिहार की सत्ता पर काबिज रहेंगे। 2025 का जब चुनाव होगा उस समय वो लालू पुत्र को कमान सौंपेंगे। मतलब बिहार के मुख्यमंत्री के कुर्सी पर बैठ करके वो 2024 का चुनाव लड़ते और लालू पुत्र को बाबा जी का झुंझुना थमा देते। नीतीश ये शरारतपूर्ण खेल, ये चालाकी धूर्तता का खेल गजब खेल रहे थे, लेकिन नीतीश यह भूल रहे थे कि उनका गुरु घंटाल लालू प्रसाद यादव है, जो बार बार कहते रहे हैं कि नीतीश के पेट में दांत है। तो पटना की बैठक में बड़ी चालाकी से लालू के बगल में बैठ करके नीतीश दांत चियार रहे थे और पूरे बैठक को एक तरह से हाईजैक लालू यादव ने कर लिया। rahul gandhi का मजाक उड़ा करके, शादी की बात करके, पवार की बात करके लालू यादव पूरी तरह से MEDIA की सुर्खियों में आ गए और नीतीश वहां जोकर की तरह लगने लगे। इस बैठक के बाद जब प्रधानमंत्री मोदी हमलावर हुए और बेईमानों के खिलाफ मुहिम चला दी और लालू कुनबे को उसके बाद जेल भेजे जाने की तैयारी होने लगी, चार्जशीट होने लगी, पवार पस्त होने लगे, तो congress मस्त होने लगी। ऐसे में congress को लगा कि अब विपक्ष की अगुवाई वो करेंगी और लालू यादव के बेटों को जेल का डर फिर दिखाकर नीतीश खेल करने लगे। लेकिन नीतीश ये भूल रहे थे कि असली खेल उनके साथ होना है। उस बैठक की अगुवाई करने की कीमत उन्हें भारी चुकानी पड़ने लगी। बार बार अमित शाह बिहार जाने लगे तो उन्हें पार्टी टूटने का खौफ सताने लगा। उनके कुनबे में रहे जिसे उन्होंने कभी डिप्टी सीएम बनाया, वो जीतन राम मांझी उन्हें उनका मजाक उड़ाने लगे। उनके छोटे भाई रहे उपेंद्र कुशवाहा, उनने बगावत कर दी। अब मुखर होकर के लगातार मोदी के साथ अप्रत्यक्ष रूप से काम करने वाले रामविलास पासवान के पुत्र चिराग भी अब मुखर होने लगे। तो जातिवाद कुनबा जो उन्होंने तैयार किया था महादलित का, उसी में ये सब आते हैं। ये सब पिछड़े वर्ग में नहीं आते। इसके साथ साथ सनप मल्लाह भी आ गए। तो ऐसा लगा कि नीतीश कुमार का पूरा वो कुनबा टूट रहा है। इतना ही नहीं, नीतीश कुमार के पास सत्रह सांसद हैं और उन सांसदों को एक खौफ सताने लगा कि वो सब के सब तो मोदी के नाम पर जीत करके आए हैं। उन तमाम सांसदों को अब ये भय सताने लगा कि 2024 में वो किस मुंह से वोट मांगने जाएंगे। ये डर नीतीश को सताने लगा कि उनकी पार्टी तो अब टूट जाएगी। दरअसल गत पटना की बैठक में पारंगत बनने वाले नीतीश अब किस मुंह से बेंगलुरु जाएं, यही उनके लिए हताशा का कारण बना है। तो ये बदलाव हुआ है कि नीतीश इस खौफ में हैं कि अब कौन सा बैठक और कहां जाना, अपनी जमीन बचा लें, वही महत्वपूर्ण है। लालू यादव उन्हें सत्रह सीट पर चुनाव लड़ने की हैसियत भी नहीं देना चाहते। तो फिर उनके सांसदों को पता है कि अभी तो हम सत्रह के सत्रह हैं, यदि हमें टिकट ही नहीं मिलेगा तो हम यहां इस पार्टी में रहकर क्या करेंगे। दूसरी चीज ये कि उनमें से कितने लोग जो मोदी के नाम पर जीत करके आए थे वो फिर से लड़ाई लड़ पाएंगे। ऐसे कंडीशन में नीतीश को रात की नींद हराम हो गई है, सपनों में शाह आने लगे हैं और अपना खेल उन्हें साफ दिखाई देने लगा है। बहुत बहुत धन्यवाद।